दक्षिन भारत तमिलनादुराज्य श्रीलंका के ठीक उत्तर में बंगाल की खाड़ी के साथ जीवन्त दक्षिन तटपर स्थित है। हम अपने दौरें की शुरुआत राजधानी चन्नई से कर रहे हैं। 1996 से पहले शहर को मदरास के नाम से जाना जाता था। ये नाम अंग्रेजूं का पसंदीदा था। हालांकि चन्नई और मदरास दोनों के उत्पत्ती इतिहास में कहीं खो गई है। मदरास संभवता है पुर्तगालियों से आता है। ये माडरे डे डे डेस से बना है। ये उस चर्च का नाम है जिसे यहां बसने वाले पहले पुर्तगालियों ने यहां रहने वाले, यहां व्यापार करने वाले और कहीं और जाते वक्त यहां से गुजरने वाले कई विदेशूं के लिए बनवाया था। जब सोलवी शताब्दी की शुरुवात में पुर्तगाली यहां पहुँचे तो वो स्थानी लोगों को इसाई धर्म में परिवर्तित करने के लिए काफी उच्सुक थे। लेकिन उन्हें यहां आकर बड़ा जटका लगा। जब उन्होंने देखा यहां पहले से ही एक समुदाय मौजूद है। तरसल चन्नाई का चर्च पुर्तगाली चर्च से काफी पुराना है। करने का फैसला किया। चर्च और संग्रहलय के बगल में सेन टॉमस के अवशेश और उनके द्वारा इकत्र किये गए अन्य अवशेश जैसे की ब्लाड ओफ क्राइस्ट और ब्लीडिंग क्रॉस रखे गए हैं। क्रॉस काफी पहले जा चुका है लेकिन उसकी कहानी इस पत्थर की शिलालेख में विस्तृत है। मूल पूर्टगाली चर्च को ब्रिटिशों द्वारा निर्मित एक विक्टोरिन बिल्डिंग से बदल जया गया है। और जबकि वास्तुकला शुद्ध अंग्रेजी है अंदर आपको कुछ विशिष्ट भारतिय स्पर्ष मिलेंगे। जैसे सेंट फ्रांसिस सेवियर का मकबरा जिन्हें गुवा में दफनाया गया है और हमारी लेडी ओफ मैसोर को भी। वो पुन्य स्थान में हिंदू मंदिरों की तरह प्रवेश करते समय अपने जूते उतारनी के परंपरा का भी पालन करते हैं। लेकिन सान्थों में चेन्नई में एक मात्र ब्रिटिश निर्मित चर्च नहीं है। एक और ब्रिटिश निर्मित चर्च 200 साल ज्यादा पुराना है और एक बहुत ही प्रभावशाली परिसर का हिस्सा है। यहां हम Fort St. George की दिवारों के पास हैं, यह British उपनिवेश का तंत्रिका केंद्र था, 1640 में British East India Company द्वारा निर्मित यह किला बंद व्यापारिक केंद्र St. George's Feast Day के दिन पूरा हुआ था और इस प्रकारिय नाम पड़ा Fort St. George भारत में पहली British बस्ती थी, यह सामराज्य का जन्म स्थान है, जल्द ही कले के चारों और दुकानों से भरी गलियां बन गई, जो अंग्रेजों को हर तरह का सामान प्रदान करती थी यह एक शेत्र George Town के नाम से जाना जाने लगा, तमिल्लाडू सरकार का घर और एक पंजिकरित एतिहासिक स्थल होने के अलावा, किला अभी भी एक Working Military Base के रूप में काम करता है और यहाँ वो पुराना सेंट मेरी चर्च भी है जिसके बारे में मैंने आपसे पहले बात की थी, यह पूरे एशिया में पहला एंगलिकन चर्च है येल युनिवर्सिटी के संस्थापक एलिहू येल की शादी यहीं हुई थी और डूक ओफ वेलिंटन की भी जो सड़क के उस पार रहते थे बेशक प्रसिद्ध चन्ने वासी ब्रिटिश निवासियों तक ही सीमित नहीं है किले के दक्षण में थोड़ी ही दूरी पर मद्रास विश्व विद्याले है जहां 125 साल पहले इस अविश्वसनिय सेनेट बिल्डिंग का निर्मान किया गया था शिक्षा के इसकेंद्र ने भारत के एक गवनर जन्रल भारत के तीन राष्टपतियों और दो नोबल लॉरियेट्स को जन्द दिया है प्रमुख वास्तुकार रॉबर्ट चिजम द्वारा डिजाइन किया गया ये इंडो सेरेसेनिक शैली में है जो विक्टोरियन गौफिक और भारतिय विशेश्टाओं का एक मिश्रण है ध्यान दें विक्टोरियन आच खिड़कियां जबकि कोने के तावस के उपर प्यास के गुंबद और कई छोटे गुंबदों का पूर्वी प्रभाव है ये एतिहासिक थल 20 साल के लंबे नवीनी करण की दौर से गुजर रहा है दशिकों की लापरवाही और मौसमी नुकसान से आकिटेक्चिरल डीटेल्स पर बुरा असर पड़ा है इस डेड़ करोर डॉलर्स की बहली के अंत में ये इमारत फिर से चन्नई में सबसे सुन्दर और स्थापत्य रूप से महत्वपूर्ण इमारत हो जाएगी ये शहर महान औपनिवेशिक इमारतों से भरा हुआ है जिनका आज भी उप्योग किया जा रहा है यहां कॉपरेशन ओफ चन्नई बिल्डिंग में जिसे उनका सिटी हॉल कह सकते हैं जहां से 155 पारशद या एल्ड़मेन और मेर शहर पर प्रिशासन चलाते हैं इमारत का नाम बिल्डिश गवरनर लॉड रिपन के नाम पर रखा गया था जिन्होंने स्थानी निवासियों को स्वशासन दिया था आज टूरिस्ट्स के लिए मुख्य आकर्शन इसकी घड़ी की घंटी है घड़ी की घंटी वेस्ट मिन्स्टर क्वार्टर्स बजाती है लंडन का दौरा करने वाले यात्री बिग बैन की घंटियों से राग को पैचान सकते हैं जहां ये धुन पहले से बचती आ रही है पास ही चन्नई सेंट्रल रेलवे स्टेशन है यहां रोजाना हजारों लोग स्टेशन से होकर गुजरते हैं स्टेशन को आईरिश आर्किटेक्ट हेंड़ी अर्विन ने रिजाइन किया था मद्रास विश्व विद्याले की तरह ये एक इंडो सेरेसेनिक शैली में बनाया गया है हम लोज को एक दूसरे एपिसोड में देख चुके हैं भले ही चन्नई एक व्यस्त महानगर है हम ताकृतिक दुनिया से कभी दूर नहीं है गिंडी स्नेक पाक और बच्चों की शिडिया घर के पीछे गिंडी नाशनल पाक है पाक केवल शोध करताओं और जीव विज्ञानियों के लिए खुला है और ये विभिन्न प्रकार के जानवरों के लिए एक महत्वपूर्ण आश्रे प्रदान करता है हम एक शोध करता से मिले जो हमें इस अद्भुत सैंक्चूरी के निजी दौरे पर ले गए बगीचे में सबसे खूब सुरत पौधों में से एक ये कोरल क्रीपर है तरत्यक शरत वितु में ये सदाबाहार, चमकिले, मूंगा, नलीदार फूलों से धका होता है सही परिस्थितियों के मिलने पर ये जाडियां एक बड़े क्शेतर पर कबजा कर सकती है और इस पौधे की तरह वो भी 6 फुट से अधिक उचाई तक पहुंच सकती है एक और पौधा जो गिंडी में काफी आम है वो है फाइकस जैसा कि आप देख सकते हैं कि पेड अपनी जड़ू को नीचे भेज रहा है ताकि इसे फैलने और पढ़ने में मदद मिल सके गिंडी इस बात का एक बड़ा उदाहरन है कि जंगल में पढ़ने के लिए छोड़े गए पेड पौधे वास्ताव में कैसे व्यभार करते हैं हलांकि जो जानवर गिंडी का सितारा और काफी शोद का केंदर है वो है ब्लाक बक या काला हिरन यह हाइले इंडेंजर्ड हिरन जो इस जंगल की तुल्ना में टेकसस गेम पार्क्स में जुन्डों में ज्यादा आम है दाग बक अपने सिंग और खाल के लिए बेशकीमती शिकार हैं उनके सिंगों में चार मोड हो सकते हैं और वो लंबाई में 18 इंच तक हो सकते हैं वो आम तोर पर 25 तक के जुन में पाय जाते हैं जिसमें एक नर मादाओं के हरम का मालिक होता है विबिन प्रकार के कीड़े भी पाक को घर कहते हैं पूरे पात में उचे दीमक के टीले देखे जा सकते हैं पांचमी शताबदी में एक भारतिये खगोल शास्त्री गणे तक ये ने देखा कि दीमक को जीवित रहने के लिए बड़ी मात्रा में पानी के आवशक्ता होती है और इस वज़े से भूजल हमेशा दीमक के एक टीले और एक करीबी पेड़ के बीच पाया जा सकता था अगली बार जब आप दीमक के खेत्र में फंसे तो इसे ध्यान में रखें जैसे ही हम अपने अगले पड़ाव के लिए चन्नई से प्रस्थान कर रहे हैं मैं आपके साथ तमिल नाडु राज्य और उसके लोगों के बारे में कुछ जानकारी साजा करना चाहता हूँ तमिल नाडु का शाब्दिक अर्थ तमिल लोगों की भूमी है वो एक जातिय समू है जो मुख्य रूप से दक्षिन भारत और श्री लंका के उत्तरपूर्वी भाग में रहते हैं दुनिया भर में तमिल मूल के करीब साथ करोड सत्तर लाख लोग हैं जिनमें सिंगपोर, मलेशिया, न्यूजिलंड, औस्ट्वेलिया, साथ अफरिका, यॉरॉप, कैनडा और यॉनाइटेड स्टेट्स में परियाप्त अप्रवासी समुदाय शामिल हैं उनका इतिहार 2000 साल पुराना है लगभग 1000 ESP की कुछ शताब्यों को छोड़ कर वो मुख्य रूप से एक छोटे, स्वतंत्र, एक समान संस्कृती साजा करने वाले राज्यों में मौजूद थे उनकी एक सामान निभाशा थी, कला के प्रति प्रेम था और वो मंदिरों और धर्म निर्पेक्ष भवनों के महान निर्माता थे और शासक लेखकों और कवियों के महान सन्रक्षक थे चन्नेई से दक्षिन की और चलने और पॉंडी चेरी के आधिरास्ते में है महावलिपूरम ये युनेसको साइट महान निर्मान परियोजनाओं के लिए तमिल लोगों के प्रेम का एक आधर्श उधारन है ये स्थल सात्वी और आठ्वी शताबदी की इमारतों और विशाल नकाशियों का एक अविश्वस्निय संग्र है तमिल पल्लव राजाओं द्वारा निर्मित ये शहर एक महान बंदरगा है हलांकि पल्लव राजाओं का वास्त्विक योगदान कला के प्रती उनका प्रेम था इतिहासकारों का मानना है कि ये क्षेत्र मूर्तिकारों और वास्तुकारों के प्रशिक्षन के लिए एक प्रकार के स्कूल के रूप में कारे करता था कारियों में शैलिगत विविधता है, संभवता है, इसलिए कि शिक्षकों ने विभिन शैलियों में काम किया संभवता है इसलिए भी कि काम कई शताब्दियों में पूरा हुआ पल्लवों ने गुफा मंदिर, अखंड रत या रत, सन्रचित मंदिर और पत्थरों पर विशाल नकाशी करवाई यहां की सबसे प्रसिद्ध मूर्ती गंगा का अवतरण है कहनी राजा सागर के साथ शुरू होती है जो स्वर्ग में जाकर देवताओं से गंगा नदी को धर्ती पर भेजने के लिए कहते हैं ताकि उनके साथ हजार मारे गए पुत्रों की राख को शुद्ध क्या जा सके देवताओं ने मना कर दिया कुछ सदियों बाद एक बुध्धिमान व्यक्ति हिमाला गया और गंगा को नियंतरित करने वाले विष्णु भगवान की सेवा करने लगा उन्होंने विष्णु भगवान को गंगा को प्रित्वी पर बहनी की आनुमती देने के लिए राजी कर लिया लेकिन विष्णु ने चेतावने दे की नदी का बल सब कुछ बहा देगा इसलिए वो धिमान व्यक्ति भगवान शिव की और मुडा और शिव जी नदी को अप मर्पित वरा गुफा मंदिर को सीधे चट्टान में उकेरा गया था प्रवेश द्वार पर खंभों में उकेरे गए सुन्दर सिंहों पर ध्यान दे वो यहां के द्वार पाल हैं सडक से कुछी कडम की दूरी पर अविश्वसनिय पांच रत हैं रत पत्थर के एक टुक्ड से काटा गया मंदिर है अंग्रेजी में उन्हें चैरियट्स कहा जाता है वो गुलाबी ग्रनेट्स से उकेरे गए हैं और हर एक इतना बड़ा है कि एक समय में कई लोग उसमें समा सकते हैं पांच रत पांच भायों पांडवों को समर्पित हैं उनकी कहानी हिंदू वाले मूर्तियां भी अविश्वस्निय हैं शायद यहां की सबसे असामान ने जगह कृष्णा की बटबॉल है यह प्राकृतिक चट्टान एक पहड़ी पर अनिश्चित रूप से बैठी हुई है कोई भी आदमी इसे कभी भी हिला नहीं पाया है लोग कता है कि एक हाती भ पौरान थंडक महसुस कर सकते हैं वो है यह तटिय मंदिर समंदर के किनारों पर स्थित इस वास्तुशिल पास्चेरे में अकसर सुन्दर थंडी हवाएं चलती हैं इस अविश्वस्नी इमारत को रथों की तरह पत्थर के एक टुकड़ी से उकेरा गया था मंदिर 1400 सालों स जादा पुराना है और दक्षिन भारत में निर्मित सबसे पहले मंदिरों में से एक है और भविश्य के निर्माणों के लिए एक उधारन है बहरी भाग पौरानिक आकृतियों देवताओं और जानवरों से अलंकृत है सामने का मंदिर शिव को समर्पित है और समंदर के सा पौंडीचेरी शहर तट पर बसा हुआ फ्रांस का एक छोटा सा टुकडा है हालाएं कि शहर की जड़ें फ्रांसिस्यों के आने से 3000 साल पहले तक जाती है पंदर सो ईसा पूर्व में एक रिशी ने यहाँ एक छोटा सा आश्रम स्थापित किया था और 1000 साल तक ये बस एक छोटी सी बस्ती थी फिर रोमन पहुंचे रोमन्स ने कभी कोई काम छोटा नहीं किया पूरे क्षेत्र में उनके व्यापारिक केंद्र मौजुद थे उनमें से एक पॉंडीचेरी के ठीक बाहर था आज भी कभी कभी रोमन मिट्टी के बरतन और सिक्के मिलते हैं जब निर्मान के लिए कहीं खुदाई की जाती है वैसे भी सौ इस्वी और आठवी इस्वी के बीच रोमन्स के जाने के बार शहर लगातार आकार और माहत्प में बढ़ता गया पहले ये एक मचली पकड़ने का गाउं बना फिर पॉंडीचेरी इतना बड़ा हो गया कि यहां एक विश्व विद्याले खुल सका 1670 तक फ्रांसिसी पहुँचे और शहर पर कबजा कर लिया मुह यहां लगभग 300 वर्षों तक रहे शहर को हमेशा के लिए फ्रेंच बना दिया फ्रांसिसी पकड़ इतनी मजबूत थी कि उन्होंने अंग्रेजों का विरोध भी किया भारत पर कबजा करने के बाद अंग्रेजों ने पॉंडीचेरी पर हमला किया फ्रांसिसीों को बाहर करने की कोशिश की मजबूत इसे अपनी जमेन पर डटे फ्रांसिसीों ने शहर छोड़ने से इंकार कर दिया आखिरकार अंग्रेजों ने हार मानली और फ्रांसिसीों को शहर पर शासन करने दिया फ्रांसिसी 1954 तक रहे अंग्रेजों के जाने के काफी बात तक ये कोई आश्चेरे की बात नहीं है कि पॉंडिचेरी अपने मजबूत फ्रांसिसी इतिहास के साथ सुन्दर कैथलिक चर्चों से भरा हुआ है 1660 के दशक में पहली जैजूइड मिशनरीज यहां पहुँशी वो यूरोपिये व्यापारियों को उपदेश देते थे जो तटके किनारे बस गए थे अठार्वी शताब्दी धार्मिक मिशनरीओं के लिए बड़ी कठिनाईयों का समय था डच द्वारा उनका पीछा किया गया निरंतर लड़ाईयों ने जीवन को खतरनाक बना दिया और कभी कभी इसाई धर्म पूरी तरह से दबा दिया गया सदी के अंठ तक अशान्ट समय बीच चुका था वैटिकन ने एक चर्च पदक्रम स्थापित किया जो पॉंडिचेरी की इसाई बस्तियों में विकसित हुआ आज लगभग 38 प्रतिशत आबादी क्याथलिक है सुबा 250 से अधिक स्कूलों और 97 चर्चों का संचालन करता है पॉंडिचेरी की आत्रा के दौरान हमें दो एतिहासिक चर्चेज में रुखने का मौका मिला सेक्रिड हार्ट ओफ जीजस का गौथिक शैलिका चर्च अधविती है आस्मान से देखने पर चर्च एक क्रॉस बनाता है और काफी बड़ा भी है चर्च में 160 फुट लंबा गलियारा है और ये लगभग उतना ही चोड़ा भी है शेहर के दूसरी तरफ हमने चर्च अफ आवर लेडि ओफ एंजिल्स का दौरा किया हालांकि ये सेक्रिड हार्ट से 50 साल पुराना है ये इमारत अपने हलके नारंगी और हलके चूने के रंगों में क्लासिकल ग्रीक आर्किटेक्चर के साथ ज्यादा नई दिखती है और जब अधिकानश लोक शेहर की ओर से चर्च जाते हैं चर्च के सामने के दर्वाजे समुद्र की ओर खुलते हैं नपोलियन थर्ड के दौर में निर्मित उन्होंने चर्च को धारना की एक दुरलब ओयल पेंटिंग भेंट की यहां सरकारी पाक में उची दिवारों और खंबों की लंबी श्रिंखला के साथ वास्तुकला शुद्ध फ्रेंच है यहां तक की पाक का डिजाइन भी एक आपचारिक फ्रेंच गार्डन की तरह है इस पाक के निर्बान में भी नपोलियन थर्ड का महत्वपूर्ण योगदान था सोलवी शताबदी में पाक कभी वेश्या का घर हुआ करता था लोग कथा है कि यह खूब सुरत महिला अपने घर को कई मुम्बत्यों से रोशन किया करती थी एक गुजरते हुए राजा ने मान लिया कि यह दिये किसी पूजास थल में जल रहे हैं प्रवेश करने और अपनी गलती का एहसास होने के बाद वो खुद से नाराज हुए और बहुत दोशी महसूस कर रहे थे वेश्या राजा की नेतिकता से इतना प्रभावित हुई कि उसने अपना घर तोड़ दिया ताकि कोई भी वही गलती ना करे इसके स्थान पर उसने एक जलाशाय बनाया 300 साल बाद ये वही पानी था जिसका इस्तिमान नेपोलियन की सेना ने किया उनके आदेश पर उन्होंने जलाशाय को एक पाक में बदल दिया और उसे उस महिला की इस्मृती में समर्पित कर दिया पॉंडिचेरी का अधिकांच भाग अभी भी अपने फ्रांसिसी नामों से जाना जाता है यहां विला ब्लांक और विला नौार है सफेद शहर जहां फ्रांसिसी रहते थे और काला शहर जहां भारती रहते थे आज भी सडकों और गलियों के नाम फ्रेंच है फ्रांसिसियों ने शेहर को ग्रिट पैटन में रखा जिससे पॉंडिचेरी पूरे भारत में नाविगेट करने के लिए सबसे आसान शेहरों में से एक बन गया पॉंडिचेरी में एक और जगह जहां फ्रांसिसियों ने अपनी चाप छोड़ी है वो है बोटानिकल का गया उन्होंने पेट लगाना शुरू कर दिया और मैदान को एक आजमाईशी खेट से विश्वस्तर के बगीचे में बदलना शुरू कर दिया 1999 में आये एक साइकलों ने गंभीर नुकसान किया लेकिन इसने कुछ भूले बिसरे बागों को फिर से जीवन्त करने का अवसर भी प्रदान किया जैसे ये गुलाप का बगीचा पॉंडी चेरी आराम करने की जगए है और द्रिश्य का आनन लेने के लिए और कुछ घंटे बिताने के लिए एक और बेहतरिन जगए वाटर फ्रंट है शहर की केंद्र से पैदल कुछी दूरी पर सेरगा है चट्टानी तट्रेखा की साथ करीब 5 किलोमीटर लंबा ये रास्ता आराम से चलने या बाइक की सवारी के लिए एक आदर्श स्थान है समुद्र के किनारे आपको गांधी से लेकर जोन आफ आख तक कई समारक और मूर्थिया मिल जाएंगी वाह मानो जैसे पूरा विश्व इतिहास यहां मौजूद हो वाटर फ्रंट से कुछी कदम की दूरी पर एक ऐसा स्थान है जो पॉंडिचेरी में बहुत ही यूनिक है श्री औरबिंदो आश्रम एक आश्रम एक धार्मिक समुदाय और उसके गुरू का निवास होता है विला नुवार में स्थित इस आश्रम की शिरुवात 1920 के दशक में श्री औरबिंदो घोष ने की थी अंग्रेजू से भाग कर औरबिंदो फ्रांस के नियंतरन वाले पॉंडिचेरी में शरन के लिए आए और वो यहां बस गए और प्रित्वी के एक जीवी तीकाई होने के बारे में बोलना शुरू किया जिने उन्होंने मा का नाम दिया कई लोगों को लगता है कि उनकी शिक्षाओं ने पश्टी में पर्यावरन अंदोलन के विचारों की शिरुवात की एक फ्रांसी सी महिला मीरा अलफासा उनके काम में शामिल हो गई और उनके संदेश को अंतराश्ट्रिय दर्शकों तक पहुँचाया उनके मृत्यों के बाद उन्होंने उनका काम जारी रखा और आश्रम को एक सक्रिय समुदाय में विस्तारित गिया जिसे औरविल कहा जाता है जो शहर से लगभग 16 किलोमीटर दूर है और बिंदो और माता जैसा कि मेरा अलफासा को कहा जाने लगा दोनों की समाध ही आश्रम के बगीचों में ही है आज ये उनके अनुयाईयों के लिए शांत चिंतन का स्थान है कल हम एक नई रोमांच की ओर बढ़ेंगे लेकिन आज रात में पॉंडी चेरी में अपने होटेल डून इको होटेल के आराम का आनन लेने जा रहा हूँ यात्रा की योजना बनाते समय चाहे आप कहीं भी जा रहे हूँ कुछ अलग या असामान्या पर विचार करें या आपके सफर को और भी यादगार बनाते हैं चन्नाई की वास्तुकला को एक्स्प्लोर करें फोर्ड सेंट जॉर्ज का दौरा करें ब्रिटिश भारती सामराज्य की जड़ें मद्रास विश्विविद्याले की बहाली को देखें और सेंट टॉमस चर्च को मत भूलिएगा महावली पुरम में एक दिन जरूर बिताएं प्रवेश शुल्क बहुत ही कम है और अविश्वसनी मंदिरों का इतिहाज और नकाशी आपको निराश नहीं करेंगी ये सुनिश्चित करने के लिए कि आप सब कुछ देख सकें एक स्थानी गाइड को किराय पर लें फ्रेंच पॉंडी चेरी में तह लें यहां की सड़कें, सैरगा और विशिष्ट वास्तुकला आपको फ्रांस ले जाएगी